Hello everyone, मैं MITHUN SINGH स्वागत करता हूं आप सभी का। आशा करता हूं आप सभी बहुत अच्छे होंगे। देखिए, दो बेहतरीन ऑफर के साथ आज की वीडियो में शुरू करूंगा। सबसे पहले देखिए, नोट्स जो 499 का था ये प्राइस अब घट चुकी है और ये आ चुकी है 250 पे। जी हाँ, अब बोलोगे जिन्होंने 499 में लिया उनका क्या? देखिए, सबसे पहली बात आप यहाँ से ये जान लो, जिन्होंने नोट्स पहले लिया है उनके पास तैयारी करने के लिए बहुत समय था, लेकिन जिनके पास नहीं है वक्त वो क्या करेंगे? उनके लिए ये ऑफर लाया गया कि 250 में आप लास्ट समय में अगर 10 दिनों में आप पढ़कर कंप्लीट कर सकते हो तो आप इस नोट्स को परचेज कर सकते हो। Previous year paper 100 rupees का अभी भी है, आप प्रीवियस ईयर पेपर 100 रुपीज़ में परचेज कर सकते हो और नोट्स जो है 250 में आप ले सकते हो। यहाँ से मेरी ईमेल आईडी देख लो, yourmithunsingh@gmail.com पर मेल कर लीजिए। If you are Instagram then do follow me at the rate I Mithun Singh. तो चलिए आज की क्लास को स्टार्ट करेंगे। उससे पहले रिचुअल्स के अकॉर्डिंग यहाँ पे कुछ नाम आपको दिखाई दे रहे होंगे। इन सारे लोगों को टोकरी भर के बधाई, इन लोगों ने सही सही क्वेश्चन ऑफ द डे का आंसर करा है। तो आप अपना नाम यहाँ पर देखना चाहते हो तो आप क्या कर सकते हो, कमेंट कर सकते हो क्वेश्चन ऑफ द डे का। तो वेरी फर्स्ट क्वेश्चन आपके सामने ये रहा और यहाँ से देखिए वेरी फर्स्ट क्वेश्चन क्या है, dash is a reptile, it belongs to the group of crocodile. यानी कि ये एक रेप्टाइल है और ये जो ग्रुप है ना ये क्रोकोडाइल का ग्रुप है। तो देखिए क्रोकोडाइल कैसा दिखता है, वो ज़मीन पर रेंगता हुआ आपको दिखेगा और ये एग्स देता है, अंडा देता है। तो देखिए सबसे पहले तो आप दो चीज़ों को एलिमिनेट कर सकते हो, दो जो ऑप्शन है ना उसे एलिमिनेट कर सकते हो। पहले बटरफ्लाई तो फ्लाई करती है तो ये होगा नहीं, और सेल्फिश तो मछली पानी में रहने वाली है और ये होगा नहीं, तो यानी कि ये दोनों ऑप्शन आपका कट गया। अब ऑप्शन बचा बी और डी में कौन सा राइट होगा। तो देखिए बोथ आर रेप्टाइल्स, दोनों रेप्टाइल हैं, लेकिन आपको ढूंढना है जो कि क्रोकोडाइल ग्रुप का हो। जैसे कैट जो है ना वो आप देखना कैट जो किस तरह से दिखता है, कैट और आपको जो है टाइगर में सिमिलैरिटीज दिखेगी, लायन की तरह वो दिखेगा, तो वो उस ग्रुप से आता है। उसी तरह से क्रोकोडाइल का ग्रुप कौन सा होगा, तो इसका जो राइट आंसर है वो है केमिन। केमिन इसका राइट आंसर होगा। आप यहाँ पे इसकी इमेज भी देख सकते हो, ये देखो ग्रीन कलर का होता है और ये बड़ा खतरनाक डेंजरस दिखता है, लीथल इसकी जो स्ट्रक्चर है। आगे बढ़ेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन के लिए आपके सामने ये रहा, name the animal which can hunt its prey in total darkness. यानी कि अंधेरे में भी यह शिकार कर सकता है with the help of hear sense organ. यानी कि ये सिर्फ सुन करके जो है क्या कर सकता है, किसी को भी मार कर खा सकता है। बड़ा डेंजरस आदमी है, एक्चुअली आदमी तो नहीं है, ये डेंजरस जानवर है। तो ये है पिट वाइपर। जी हाँ, पिट वाइपर जो मैंने आपको ग्रीन कलर का दिखाया था ना, ये सिर्फ सुनेगा कि यहाँ पे कुछ हो रही है हलचल, you know, तो ये आपको जो है डाउट में डाल देगा, मौत भी हो सकती है आपकी। आगे बढ़ेंगे वेरी नेक्स्ट क्वेश्चन के लिए, question number 3, name the word which can Has a long colourful beak that measures as long as its body. देखो इसका कलरफुल बीक होता है, यानी कि चोंच इसकी जो होगी वो लंबी होगी और ये जो बॉडी से भी लंबा होता है। तो ये देखो पैरोट का तो green colour, I mean green colour की बॉडी होती है और रेड कलर का बीक होता है, लेकिन वो छोटा सा होता है, तो ये तो एलिमिनेट हो गया। तो इसका जो करेक्ट आंसर, और आपने यहाँ पे देखो, आपने अभी तुरंत पिट वाइपर की इमेज देखी थी, इसके पास तो बीक होता नहीं है, तो दोनों ऑप्शन एलिमिनेट हो चुके हैं। तो राइट आंसर आपका जो होगा वो टोकन होगा, यानी कि डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। बढ़ेंगे वेरी नेक्स्ट क्वेश्चन के लिए, क्वेश्चन नंबर फोर की ओर। मैं थोड़ा सा जूम इन कर देता हूँ ताकि आपको अच्छे से दिखे। Dash is the world is heaviest flying bird. सबसे ज़्यादा जो वजन का बर्ड है वो उड़ सकता है, वो कौन है? तो यहाँ पे इसका जो करेक्ट आंसर होगा दोस्तों वो होगा great bustard is the right answer, C इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। याद रखिए यहाँ से आपको इसकी इमेज भी दिखा दूंगा मैं, ग्रेट बस्टर्ड कैसा दिखता है। आगे बढ़ेंगे क्वेश्चन नंबर फाइव की ओर। It is one of the tiniest bird in existence, यानी कि सबसे छोटी चिड़िया जिसका वजन जो है ना 35 ग्राम से भी कम होता है, 35 ग्राम से भी इसकी वजन जो है लेस होगी। तो ये कौन है, आपको इसका आंसर बताना है। तो देखिए इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो होगा आइलैंड रेल, यानी कि सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। यहाँ से आप इसकी इमेज भी देख सकते हो। आगे बढ़ेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन के लिए, द मोस्ट पॉइजनियस फिश, यानी कि वो फिश जो जहर दे, बिल्कुल किसके तरह, सांप की तरह उसके पास जहर हो, स्नैक की तरह। तो इसका जो राइट आंसर होगा दोस्तों वो होगा पुफर फिश, यानी कि C is the right answer. यहाँ से आप इसकी इमेज भी देख सकते हो। मैं इमेज इसलिए दे रहा हूँ ताकि आप जो है ना इमेज इंसान के दिमाग में ज़्यादा देर तक कैप्चर करती है रेदर देन वर्ड्स। तो इमेज मैं आपको इसलिए दे रहा हूँ ताकि आपके, आपको याद करने में क्या हो, हेल्पफुल हो। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, name the flower which has, देखिए can be like a flower, and देखो यहाँ पे आपको मैं दिखा दूँ, यहाँ से आप देख सकते हो, उसका आपको जो है बताना है राइट आंसर क्या होगा। तो देखिए सेवन का जो राइट आंसर होगा दोस्तों वो बिल्कुल हिबिस्कस होगा राइट आंसर इसका, ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे, name the plant which is among the world rarest cacti. देखिए ये सबसे रेयरेस्ट दिखता है, ऐसा इसे आई मीन जो ये चार ऑप्शन है ना, इसमें कौन सा राइट आंसर होगा। तो देखिए एट का ए अगर आप सोच रहे हो तो ए बिल्कुल नहीं होगा, आपका जो राइट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर बी। और यहाँ से आप इसकी इमेज भी देख सकते हो, यहाँ पे दिखा दूँ मैं इमेज, ये देख लो। आगे बढ़ेंगे वेरी नेक्स्ट क्वेश्चन के लिए, question number nine, which plants leaf are used for treating diarrhoea. देखो diarrhoea, dysentery for the checking vomiting. तो देखिए ये प्लांट का लीफ जो है बड़ा अच्छा ट्रीट करते हैं, ट्रीटमेंट करते हैं इसका। किस आई मीन डायरिया वगैरह हो जाए तो आप इसका यूज़ कर लेते हो। तो ये आप लोगों ने शायद देखा होगा अपने घरों में। तो ये जो है ना करी लीफ है, डी नंबर। और अगर कोई हैदराबाद से है तो उन्हें पता होगा, मैं हैदराबाद दो तीन दफ़ा जा चुका हूँ। एंड ये करी का पत्ता दाल में भी देते हैं, चावल में भी देते, चावल में भी दे दिया था इन्होंने शायद, जी हाँ। और meat, chicken, mutton, everything this curry patta is there always, curry, curry leaf is there. Comment करके बताना अगर हैदराबाद वाले ऐसा करते हैं या नहीं, आप लोगों ने अगर टेस्ट किया तो कमेंट करके बताइएगा। क्वेश्चन नंबर टेन की ओर बढ़ेंगे। It is a मेडिकल हर्ब, देखो ये जो है ना मेडिकल के तौर पे यूज़ होता है, एंटीसेप्टिक प्रॉपर्टीज़ इसके अंदर है, एंटीबायोटिक प्रॉपर्टीज़ है, वो कौन सा राइट आंसर होगा? तो देखिए दस का जो राइट आंसर होगा ना टेन का, वो होगा वाइल्ड टर्मरिक। जी हाँ, वाइल्ड टर्मरिक इसका राइट आंसर हो जाएगा, जिसमें एंटीबॉडी भी है। वैसे भी आप टर्मरिक खाओगे तो देखना सर्दी वगैरह हो जाती है ना, तो आप गर्म दूध में उसे क्या करते हो, टर्मरिक वगैरह लेकर सर्दी को, जुकाम को भगाते हो। क्वेश्चन नंबर इलेवन की ओर बढ़ेंगे। When we celebrate world forestry day, तो देखिए वर्ल्ड फॉरेस्ट्री डे आप कब सेलिब्रेट करते हो, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। तो ट्वेंटी फर्स्ट मार्च को हम लोग इसे सेलिब्रेट करते हैं। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व की ओर बढ़ेंगे। We celebrate national youth day, शायद ये क्वेश्चन एग्जाम में आ ही जाए, याद रखिएगा। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा ट्वेल्व जनवरी को हम लोग इसे जो है नेशनल यूथ डे मनाते हैं। इंटरनेशनल यूथ डे कब मनाते हैं, क्वेश्चन ऑफ द डे आपके लिए ये रहा। मैं दो तीन क्वेश्चन और पूछूंगा। क्वेश्चन ऑफ द डे में आपको बताना है इंटरनेशनल यूथ डे कब मनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने ये रहा, क्वेश्चन नंबर थर्टीन आप जवाब दोगे, ये बहुत ही आसान है, मैं नहीं चाहता हूँ कि इसका आंसर दूँ, नीचे कमेंट करके आप लोग बता दीजिए। क्वेश्चन ऑफ द डे के लिए दूसरा क्वेश्चन रहा कि टाइगर के बच्चे को क्या कहते हैं। आगे फोर्टीन और फिफ्टीन, देखिए मैं तीनों क्वेश्चन आप लोगों के लिए छोड़ रहा हूँ, एक पहले भी देखिए आपको जो चार क्वेश्चन देना है ना क्वेश्चन ऑफ द डे का आंसर। पहला क्वेश्चन ये रहा कि नेक्स्ट इंटरनेशनल यूथ डे कब मनाया जाता है, first question. Second question thirteen, fourteen, fifteen, ये तीनों क्वेश्चंस का आंसर आपको नीचे कमेंट बॉक्स में करना है। अपना नाम के साथ साथ आप अपने स्टेट का भी नाम मेंशन करें। Thank you so much for watching this video, have a good day.